मुझे पुकारती हुई पुकार खो गई कहीं। आज भी नवीन प्रेरणा यहाँ न मर सकी, न जी सकी, परंतु वह न डर सकी। धनांधकार के कठोर पक्ष दंश चिन्ह से, गंभीर लाल बिंब प्राण ज्योति के, गंभीर लाल इंदु से। नमस्कार दोस्तों, साहित्य सृजन में मैं रजनी आज बात करूंगी मुक्तिबोध जी के विषय में, जो nta net व अन्य परीक्षाओं के लिए भी समान रूप से उपयोगी होगा। मुक्तिबोध जी, जिन्हें उनके जीवित रहते हिंदी साहित्य द्वारा वह सम्मान कभी नहीं मिला जिसके वे हकदार थे। मुक्तिबोध जी अपने संपूर्ण जीवन में एक बैंक का चेक काटने की लालसा लिए जीते रहे। हालांकि उन्होंने अपने बाद के युग के कवियों के लिए यह थोड़ा आसान कर दिया। उनके जीवित रहते उनका केवल कुछ कविताएं ही तार सप्तक में अज्ञेय जी के कारण से प्रकाशित हो पाई, अन्यथा उनके विशाल लेखन का जो सागर है, जो क्रम है, वो उनके जाने के बाद समझ में आया या समझा गया उसकी उपयोगिता को। ठीक उसी प्रकार जैसे सूर्य की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, लेकिन सूर्यास्त के बाद उसके अभाव का हमें ज्ञान होता है, ठीक वैसा ही व्यक्तित्व था मुक्तिबोध जी का। और उनके चले जाने के बाद ही उनके साहित्य को समझा, परखा और प्रकाशित किया गया। मुक्तिबोध जी का पूरा नाम है गजानन माधव मुक्तिबोध। इनका जन्म 13 नवंबर 1917 को ग्वालियर एमपी में हुआ था और बड़ी अल्पायु में इनकी मृत्यु 11 सितंबर 1964 को हो गई थी। इनकी पत्नी का नाम श्रीमती शांता मुक्तिबोध है और इन्होंने भी दूसरे तार सप्तक में कुछ रचनाएं की हैं। कर्म क्षेत्र की अगर हम बात करें तो जितना कहें उतना कम होगा। एक कवि, लेखक, समीक्षक, एक संपादक, पत्रकार, आलोचक, इन सभी क्षेत्रों में मुक्तिबोध अग्रणी हैं। इनकी मुख्य रचनाएं या कविता संग्रह की हम बात करें तो चाँद का मुँह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल इनकी प्रमुख रचनाएं हैं कविता संग्रह के रूप में। कहानी संग्रह हैं इनके काठ का सपना, विपात्र, सतह से उठता आदमी।
आलोचना के क्षेत्र में भी इन्होंने बहुत सुंदर कार्य किया और आलोचना जगत को समृद्ध भी बनाया। किंतु फिर वही दुर्भाग्य का विषय यह रहा कि इनके जीवित रहते इनकी आलोचनाओं में जो मौलिकता थी उसकी ओर किसी का ध्यान विशेष तौर पर गया नहीं, बल्कि इन्हें जो अन्य साहित्यकार थे उनके दर्जे से हमेशा अलग थलग ही रखा गया और अलग थलग ही परखा गया। अब जबकि उनके चले जाने के बाद उनकी इन रचनाओं को जो इस युग के कवि थे उन्होंने सामने रखा, विभिन्न माध्यमों से जब वो सामने लाए, तब जाकर इनकी आलोचनात्मक कृतियों के विषय में हिंदी जगत को ज्ञान हुआ। कामायनी पर इन्होंने एक पुस्तक लिखी है, कामायनी एक पुनर्विचार, नई कविता का आत्मसंघर्ष, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र और समीक्षा की समस्याएं, और एक है एक साहित्यिक की डायरी। एक साहित्यिक की डायरी जो है इसकी विधा, इसको हम डायरी में भी नहीं कह सकते हैं क्योंकि इसमें कुछ निबंधों का संग्रह है मूलतः अगर हम देखें तो। इसके अलावा सन 1943 के तार सप्तक में इनकी कुछ रचनाएं संकलित हैं। दिमागी गुहा अंधकार का औरांग उटांग, ये शब्द कुछ अटपटे आपको लग रहे होंगे, लेकिन मुक्तिबोध की यह खासियत है कि उन्होंने ऐसे ही कुछ प्रतीकों को, फैंटेसी को अपनी कविता में स्थान दिया है। इस नाम की इनकी एक प्रसिद्ध रचना है दिमागी गुहा अंधकार का औरांग उटांग, जिसका प्रकाशन इसका एक कवि सम्मेलन में इन्होंने उसको प्रस्तुत किया था सबसे पहले इलाहाबाद की। और लंबी कविताओं का एक प्रसिद्ध संग्रह चाँद का मुँह टेढ़ा है उन्नीस में प्रकाशित हुआ, लेकिन तब तक यह बीमार हो चुके थे और अपनी सुध-बुध खो चुके थे। यानी अपनी होशो हवास में इन्हें अपनी कृतियों से जो प्रशंसा प्राप्त होनी थी वह प्राप्त नहीं हो पाई। इनको हम निराला और प्रसाद के दर्जे में रख सकते हैं, जिन्हें, जिनके अवदान को, साहित्यिक अवदान को जीवित रहते कम आंका गया और उनके चले जाने के बाद वह बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हुए और साहित्य प्रेमियों के साथ साथ कवियों प्रत्येक स्तर पे उनको सम्मान मिला। इनके विषय में कुछ अन्य जानकारी। हिंदी साहित्य में सर्वाधिक चर्चा के केंद्र में रहने वाले मुक्तिबोध कहानीकार भी थे और समीक्षक भी। उन्हें प्रगतिशील कविता और नई कविता के बीच का एक सेतु भी माना जाता है।
वो वो पूर्णता, वो बात उसमें नहीं हो पाती है, विचारों को पूरी तरह उसमें मैं अपने समायोजित नहीं कर पाता हूँ, इसीलिए न चाहते हुए मजबूरी में भी मुझे लंबी कविता लिखनी पड़ती है। इसका उदाहरण हम अंधेरे में या ब्रह्मराक्षस कविता पर भी ले सकते हैं, दोनों ही कविताएँ काफ़ी लंबी हैं। तीसरा इसका प्रकरण है डबरे पर सूरज का बिंब। चौथा प्रकरण है हाशिए पर कुछ नोट्स। पांचवा प्रकरण है सड़क को लेकर एक बातचीत। छठा प्रकरण है एक मित्र की पत्नी का प्रश्न चिन्ह। सातवां प्रकरण है नए की जन्म कुंडली भाग एक। आठवां प्रकरण है नए की जन्म कुंडली भाग दो। नौवां प्रकरण है वीरकर। दसवां प्रकरण है विशिष्ट और अद्वितीय। ग्यारहवां है कटुयान और काव्य सत्य। बारहवां प्रकरण है हमारा कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी भाग एक। तेरहवां और अंतिम प्रकरण है कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी भाग दो। तो अगले वीडियो में हम मुक्तिबोध की दो प्रसिद्ध कविताएं जो nta net में भी सम्मिलित है, इसके अलावा वो वैसे भी अक्सर प्रतियोगी प्रति जो परीक्षाएं हैं उनमें उनसे संबंधित प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, उन दोनों के विषय में हम जानेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो please like, share and subscribe कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।